नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल बायो फ्लॉक फिस फार्पिंग में आज हम आपको बताएंगी बायो फ्लॉक टैंक में पी एच को कैसे चेक करें और कैसे कंट्रोल करें यदि पी एच लेवल कैसे मेंटेन करें हमें 7 से 8 पी एच लेवल मेंटेन करना होता से चेक करने के लिए लए डू तरीके होते हैं एक होता है इसरी मेतलि आहिसे पाती लिप में उन उसारो यह निवार को करना होती है उसके आप हुआते हैं यह इंसे माप सकते हैं उसके लिए आपको क्या करना होता है इसमें से लेक्टमस की स्ट्रिप आपको लेनी है और ये स्ट्रिप है इसको आपको अपने टैंक के पानी में जिसके आपको पीच लेनी है उसमें आप इस तरीके से दुबा दीजिए दुबाने के बाद ये देखें आप इस ट् मैच करना है यह रखी तो यह देखी यह 7 के साथ ही मैच कर रही है क्योंकि जो इस पानी का हमने पीहच लिया है यह बफर सॉलुशन है इसकी पीहच 7 होती है अब यह बफर सॉलुशन कैसे तयार किया जाता है इसके लिए मैं आपको बताऊं यह बफर कैप्शूला बफर कैप्शूल पीहच 7.0 इस एक कैप्शूल को हम 100 ml डिस्टिल वाटर में अगर मिलाते हैं तो उसकी पीहच 7 हो जाती है यह हमें दोसरे जगह जब हम पीहच मीटर से पीहच चेक करते हैं उसके लिए उसको कैलिबरेट करने के लिए भी आमें इस बफर सॉलिशन की जरूरत परती हैं एक बात ध्यान रखें कुछ लोग कहते हैं कि आप बिसलरी का पानी मिनरल वाटर वो लेके उससे भी आप इसको सैट कर सकते हैं कैलिबरेट कर सकते हैं नहीं बिल्कुल मत करना या कभी भी मत करना आप देखेंगे डिस्टिल वाटर के उपर उस पर लिखी रहती है पीएज 5 टु 7 तो फाइब भी हो सकती है सेवन भी हो सकती है इसके बीच में कहीं भी हो सकती है वह से आपकी पीच की रेंच बिल्कुल गलत हो जाएगी तो आपको यह बफर सॉलुशन ही इसमें यूज करना है दूसरा तरीका हम दिखाते हैं आपको पीच मीटर यह भी अजय मेटर है यह एस दरीके कि होता है कि यह यह होता है इसमें यहाँ यह ऑन-ई-फ के लिए होता है यह और टो हम इस बाफर सॉलूजूशन की पी एच इसमें चेख करके देखते हैं जैसे हमने इसको होन किया इसको हम यहां तक इसमें डुबा देते हैं इसके पीछे आप देखिए एक यहां पर एक बारिक सा होल बना हुआ है यह देखिए यह इसको कालिबरेट करने का काम आता है अगर हम इस बफर सॉलुशन में इसको चेक करते हैं पिएच हमारी सेवन नहीं आ रही है तो उसके लिए इसमें एक स्कूरू ड्राइवर दिया गया है और इसके पीछे यह है इस स्कूरू ड्राइवर को यहां पे डालक रहा है और इस बफर सॉलुशन में इसको डुबाके इसकी पीछ चेक करते हैं तो जैसी है सैवन पर फिक्स हो जाता है तो उसको सैवन पर हम फिक्स कर लेते हैं उसके बाद हम्ने टांक के पानी का पीच हम चेक करना है क्योंकि durch अपने आप इसकी पीज हो जादा होती है डिजिटल मेटर की इसलिए यह बफर सॉलिशन जो हमने यह बनाया इस बफर सॉलिशन को आप एक बार बना के रख लीजिए और इससे पहले आप उसको चैक कीजिए जैसे ही उसकी प्याश सेवन हो उसके बाद ही आप अपने टैंक की प्याश चैक करें अब आती है आपको है दोनों तरीकाई आपको बता दी है एक तो इस ट्रीम मैथर से प्याश कर सकते हैं इससे थोड़ा आपकर सकते हैं मेंतica करें अ zwr बाद अपको यह बात जरूर श्यावर रखनी है कि आपके जो पानी है जो तो टैंक में आपने भरा है, पहले उसमें कुछ भी मिलाने से पहले उसकी pH चेक करनी है, कितनी है, अगर उस टैंक के पानी की pH 7 से उपर है, तो आपको उसमें calcium carbonate नहीं मिलाना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको calcium carbonate की जरूरत नहीं पड़ेगी, जरूरत आपको पड़ेगी लेकिन उसमें आपको calcium carbonate मिलाना नहीं है उसमें आपको mollasicide करना है नमक एड़ करना है और probiotic एड़ करना है जब 4-5 दिन से उसमें flock develop होने लग जाए तो आप उसकी pH daily आप test कीजिए अगर उसकी pH आपको 7 से नीचे जा रही है तो आपको उसमें calcium carbonate मिलाना है नहीं तो पहले ही नहीं कुछ लोग बताते हैं कि आपको इसमें मौला से calcium carbonate नमक के इतनी इतनी मातरा में इतना इतना ratio में आप मिला दीजिए नहीं वो ratio हर पानी के according अलग-अलग होता है पहले आप अपने हाँ का पानी चेक कीजिए कितना है suppose करो आपके पानी की pH 8 है बहुत सारी जगें पानी की pH 8 है आपने उसमें calcium carbonate मिला दिया उसके 9 चली गई अब उस 9 को करने के लिए आप उसमें मौलसिस मिलाता रहेंगे तो आपको इतना मौलसिस मिलाना पड़ेगा कि ओपानी आपका गाढ़ा हो जाएगा और उसमें आपको problem हो सकती है हाँ लेकिन मौलसिस मिलाना ज़रूरी ऐसा नहीं है कि अगर आपके पानी की pH 7 से नीचे 6 है तो आप उसमें मौलसिस नहीं मिलाना है मौलसिस तो ज़रूरी है carbon source है वो जो बैक्टिरिया के लिए एक तरीका से feed है खाना है जब आप carbon source नहीं होगा तो बैक्टिरिया उसमें गुरो नहीं करेंगे तो आपको पानी में नमक भी मिलाना है मौलसिस पर भी मिला लेना है उसके बाद पहले ता प्रीटिशिल वाटर अपने जो पानी जो आप ni अपने मिला है उसकी עक करणी है तो पिर आपको इसमें कारगोनिट एड़ करना है तो अगर 1000 लेटर का आपका टैंक है तो उसमें 50 गराम माप कैल्सियम कार्वनेट मिला सकते हैं उसको मिला के एक दिन के बाद फिर आप पियेच चेक कीजिए फिर नोट कीजिए अगर वो गौर कम रहती है तो उसमें और मिलाईए हमें पियेच मेंटेन करनी हो वैसे जो पंगेशियस फिस है कि 6.5 से लेके 8.5 पियेच तक आराम से रह सकती है लेकिन हमें फिर भी जो आइडियल पियेच इनके लिए 7 से 8 के बीच में अगर हम मेंटेन करते हैं तो उसके लिए बहुत ही अच्छा पानी होता है तो पियेच को कैसे चेक करना है और पिये ही मिलाना है पियेच चेक करने के बाद मिलाना है अगर आपकी पियेच से नीचे हो तो मिलाना है नहीं तो उसको मिलाने की ज़रूरत नहीं है और यह बात भी धिहान रखे कि कैलसियम कार्बोनेट ही मिलाएं उसमें चूना डॉलोमाइट बिल्कुल ना मिलाएं क्योंकि य लेकिन चुना अगर आप मिलाएंगे तो एक बार बढ़ा देगा फिर दुबारा डाउन जाएगी तो आपको दुबारा मिलाना पड़ेगा तो बार-बार आपको यह करने पड़ेगी इसलिए केल्सियम कार्बोनेट ही मिलाएं उसमें ठीक है और यह आपकी ammonia test kit ammonia ns3 ns4 bottle 1 यह ammonia की bottle 2 है ns3 ns4 यह इसके लिए measurement के लिए आपकी strip है इस पे देखो 0 PPM से लेके 8 PPM तक ये इसकी टेस्ट ट्यूब है जिसमें कि आप इसको चेक करते हैं तो अगली वीडियो में हम बताएंगे आपको ये API की है अमोनिया टेस्ट किट की अमोनिया कैसे चेक किया जाता है टैंक में ध्यान रखें अमोनिया चेक करने की ज़रूरत आपको तभी पड़ेगी जब आपके टैंक में फिस होगी जब तक फिस नहीं होगी तब तक आपके आमोनिया नहीं होगा आपके पानी में उसे चेक करने के लिए तो अगली वीडियो में आपको इस अमोनिया टेस्ट करके दिखाऊंगा तो उसके लिए मुझे फारम पे जहां कि जिस टैंक में फिस हैं उसी के पानी को लेकर उसमें चेक करना होगा तो यह सारी जानकारी में एक एक करके अभी मैंने आपको टैन पिसली वीडियो में दिखाए थे कुछ 10 और 11 पेरामेटर्स थे कि जो एक अनुकूल परामिटर्स होते हैं फिस को ग्रो करने के लिए तो उसमें से एक जैसे पी अच हो गया, अमोनिया हो गया, सैलनिटी, अलकलनिटी वो सारे परामिटर एक एक करके कैसे उनको चेक करना है और कैसे उनको मेंटेन करना है हर parameter में आपको एक वीडियो में देता रहूंगा तो आप मेरे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और bell icon को जरूर दबा दीजिए जिससे कि आपको notification नई वीडियो आते ही तुरन notification मिलता रहे है Thank you